Hello friends, welcome to Anubha's kitchen. तो आज की रेसिपी है chocolate atta cake. और cake खाना किसे पसंद नहीं होता, लेकिन कई बार होता है ना मैदा के कारण हम cake प्रेफर नहीं करते, तो उसी रीज़न के कारण आज मैं लाई हूँ आप सभी के लिए chocolate atta cake, और जिसको बनने में तकरीबन 40 मिनट लगेगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी।
मैंने एक कटोरी आटा लिया है, दस बारह काजू गार्निशिंग के लिए, एक tablespoon cocoa powder, half teaspoon vanilla essence, half teaspoon baking soda, one teaspoon baking powder, five teaspoon milk maid लिया है। अब मैं आटा को छान लूँगी, साथ ही में मैं इसमें Cocoa Powder, baking Soda और Baking Powder भी डालूँगी। तो ये मैंने डाल दिया है Baking Soda, ये मैंने डाला Baking Powder और ये Cocoa Powder, क्योंकि आज हम chocolate cake बना रहे हैं ना, तो इसलिए Cocoa Powder बहुत ज़रूरी है। पर अगर आपको सिंपल cake बनानी है जो कि आटा वाला भी काफ़ी अच्छा लगता है टेस्ट में, तो आप उसमें Cocoa Powder स्किप कर सकते हैं। तो ये देखिए मैं छान ले रही हूँ सारी इन चीज़ों को। तो इससे क्या होगा, एक अच्छा मिक्स भी मिल जाएगा सारी चीज़ों को आपस में, और जो बड़े मोटे पार्टिकल्स होते हैं वो छन जाएंगे ताकि वो खाते वक्त बाइट मुंह में ना आए। ये देखिए ऑलमोस्ट छन चुकी है। इसके बाद आ, मैं इन सारी चीज़ों को आपस में स्पैचुला की हेल्प से आ, एक अच्छा मिक्स दे दूँगी। उसके बाद चलिए अब हम चलते हैं इसे बैटर बनाने की प्रोसेस पे। तो यहाँ पे मैंने ऑलमोस्ट थर्टी एम एल oil लिया हुआ है। इसमें मैं जो अमूल का मिठाई मेट लिया था वो डालकर और साथ ही में Vanilla Essence भी डालकर एक अच्छा मिक्स दूंगी। ये सारी चीज़ें मैंने डाल दी है। अब आपस में मैं इसे मिलाऊंगी और इसे तब तक मिलाते जाइए तब तक Oil जो है मिठाई मेट के साथ अच्छी तरह से मिक्स ना हो जाए। Oil जो है उसकी लेयर ऊपर आपको नहीं दिखनी चाहिए। तो इसके लिए आपको दो मिनट अप्रॉक्सीमेटली इसे मिलाना होगा अच्छी तरीके से, और जैसा मैं दिखा रही हूँ वैसा ही मिलाएं।
ये देखिए ऑलमोस्ट हो गया है। इसके बाद जो हमारा मिक्सचर था, जो हमने छाना हुआ था आटा और सारी चीज़ों को, उस पर उसको मैं इस पर मिला दूँगी। तो ये हो गया है देखिए, ये मैंने बाकी की सारी चीज़ों को डाल दिया। अब मैं इसे मिलाऊँगी। इस पे हमें ज़रूरत पड़ेगी दूध की, क्योंकि इसमें इतना लिक्विड नहीं था कि पूरे आटा को कंज्यूम कर ले और एक अच्छा बैटर कंसिस्टेंसी दे। तो इसके लिए मैं नॉर्मल टेम्परेचर का अप्रॉक्सीमेटली थ्री फोर्थ कप ले रही हूँ मिल्क। तो वो मैं एक धीरे धीरे करके डालूँगी बैचेस में। आप भी ध्यान रखिएगा एक साथ ना डालें, क्योंकि इससे कंसिस्टेंसी काफ़ी पतली भी हो सकती है, तो जिससे आपको cake बनाने में दिक्कत आएगी। तो आप देखिए जैसे मैं डाल रही हूँ उसी तरीके से थोड़ा थोड़ा करके डालिएगा और मैं इसे मिक्स करती जाऊँगी और ज़रूरत के अकॉर्डिंग जितना मिल्क मुझे रिक्वायर होगा मैं उसे डालती जाऊँगी। तो ये देखिए मैं भी थोड़ा थोड़ा ही डाल रही हूँ अभी के लिए। मुझे और दूध डालने की ज़रूरत है तो इसमें मैं और डाल रही हूँ। आप चाहे तो आप इसमें पानी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि आपको दूध ही डालना है, बट मैंने यहाँ पे इस वीडियो में सिर्फ दूध का ही इस्तेमाल किया है। देखिए मुझे अभी और दूध की ज़रूरत है, मैं इसमें फिर से डालूँगी। तकरीबन हो गया है। अब मैं हाफ़ कटोरी शुगर ली हूँ, जिसको मैंने फाइन पाउडर कर लिया था, तो इसे भी मैं मिक्स कर रही हूँ। साथ ही में मुझे और थोड़े दूध की ज़रूरत पड़ेगी, तो उसे भी मैं डालकर फिर से एक अच्छा बैटर बनाऊँगी। तो ये मुझे मेरी मिक्स करने की प्रोसेस अभी तक चल रही है, जैसा आप लोगों ने देखा है। मिक्स करना बहुत ज़रूरी है, सारी चीज़ें आपस में अच्छे से बाइंड होनी चाहिए। यहाँ पे मैंने थोड़ा दूध और डाला है। इसके बाद आप देखिए कंसिस्टेंसी काफ़ी बेटर लगने लगी है पहले से।
अब आपको देखना है आपका बैटर इस शेप में, जैसे ये रिबन शेप आपको दिख रहा है ना ड्रॉप होते हुए, जब तक आपको ये ना दिखे तब तक आपका बैटर नहीं हुआ है। बट मेरे केस में मुझे वो रिबन्स बनते हुए दिख रहे थे, यानी मेरा बैटर रेड, रेडी है। तो अब मैं जाऊंगी इसे बेक करने की प्रोसेस में। तो मैंने यहाँ पे
Oil डाल रही हूँ मोल्ड में। इस Oil को मैं ब्रश के हेल्प से चारों तरफ फैला दूँगी। तो ये देखिए, इस तरीके से आपको भी करना है।
अब इस पे मैं आटा जो है वो डालूँगी। तो ये देखिए मैं आटा डाल रही हूँ। और आप भी ज़रूर से ध्यान रखिए, अगर आप बटर पेपर नहीं यूज़ करना चाहते हैं तो आप भी इस हैक को इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आप आटा डालिए चारों तरफ, उसके बाद आप मेक श्योर करिए कि जो एक्स्ट्रा आटा है वो आप टैप करके उसको निकाल दें। तो इसे मैं देखिए चारों तरफ से टैप कर रही हूँ और एक्स्ट्रा आटा जो होगा उसे मैं अलग कर दूँगी। मैंने आटा को हटा दिया है। और अब इसके बाद ये रेडी है, हम इस पर अपना बैटर डाल देंगे। तो देखिए मैंने मोल्ड पे अपना बैटर पूरा ट्रांसफ़र किया है। आपको एक और चीज़ ध्यान रखना होगा, जब भी आप बैटर डालेंगे उसके बाद फिर से आपको टैप करना होगा, क्योंकि इसके अंदर एयर बबल्स आ जाते हैं। अगर एयर बबल्स होगा तो उस रीज़न से आपका cake कभी भी नहीं फूलेगा या सॉफ्ट नहीं बनेगा। तो आपको सारा चीज़ें ट्रांसफ़र करने के बाद मोल्ड में आपको टैप ज़रूर ही करना है। अब मैं जाऊंगी हाँ टैप करने की प्रोसेस में। तो ये देखिए मैं इसे कर रही हूँ। बहुत ज़ोर से नहीं करना है, आपको धीरे धीरे ही इसे टैप करना है। तो ये शेप भी अच्छे से ले लेगा। और इसके बाद अब मैं काजू की गार्निशिंग कर दूंगी। तो आप चाहे इसमें टूटी फ्रूटी भी डाल सकते हैं, आप इसमें बादाम भी डाल सकते हैं, ये आपके चॉइस के ऊपर है। मैंने अपना microwave ऑलरेडी प्री हीट कर लिया था, तो इसमें मैं अब अपना cake मोल्ड जो है ये ट्रांसफ़र कर रही हूँ। और अब मैं इसे थर्टी मिनट्स के लिए बेक कर दूँगी।
cake रेडी हो गया है। देखिए मैं इसे बीच में नाइफ़ डाल के चेक कर रही है, ये अंदर से काफ़ी सॉफ्ट बना हुआ है। और cake, attacake में ये होता है कि इसकी जो अपर लेयर होती है थोड़ी ज़्यादा ब्राउन आती है, क्योंकि आटा इन जनरल भी अगर हम उसे रोस्ट करते हैं तो वो काफ़ी जल्दी ब्राउन होता है, तो यही रीज़न है। तो आप ये मत सोचिएगा कि ये जल चुका है, ये काफ़ी अच्छा बनकर आया था। तो इसे मैं देखिए चारों तरफ से नाइफ़ की हेल्प से कट कर ले रही हूँ ताकि ये ईज़िली मेरे प्लेट में निकल आए। ये मैंने कर लिया है। अब मैं इसे डीमोल्ड करूँगी। तो आप देखिए इसे मैं उल्टा कर दे रही हूँ प्लेट में। फिर से मैं टैप करूँगी। बिना बटर पेपर के भी ये एकदम ही ईज़िली निकल आया है। तो रेडी है हमारा
chocolate atta cake.